नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel PK athletic coaching में। इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्टल आर्डर और पोस्ट कार्ड क्या होता है, इसको कैसे भरा जाता है, इसके भरने का सही तरीका क्या है, सभी के बारे में हम डिटेल में बात करेंगे। वीडियो को पूरा देखते रहिए। यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। हमारे चैनल पर आर्मी ऑफलाइन फार्म से जुड़ी हर अपडेट मिलती रहेगी। चलिए देखते हैं पोस्टल आर्डर क्या होता है। दोस्तों, पोस्टल आर्डर का प्रयोग ऑफलाइन फार्म की फीस कटवाने के लिए किया जाता है। सबसे पहले आपको यह चेक करना है कि आपको कितने रुपये का पोस्टल आर्डर दिया हुआ है। जैसे किसी भी आप ऑफलाइन फार्म को ले सकते हो, इसमें जैसे आप पोस्ट ऑफिस चेन्नई वाले फार्म को ले सकते हो, इसमें आप देख सकते हो इन्होंने दिया हुआ है कि आपको सौ रुपये का पोस्टल आर्डर लेना है। दोस्तों, आपको पोस्ट ऑफिस में जाना है और सौ रुपये का पोस्टल आर्डर लेना है। पोस्टल आर्डर आप पचास पचास के दो भी ले सकते हो या सौ रुपये का एक भी ले सकते हो। यह सौ रुपये का एक पोस्टल आर्डर है। पोस्टल आर्डर लेने के बाद आपको सबसे ऊपर पे टू पर आपको वह एड्रेस लिखना है जहाँ पर आपको यह पोस्टल आर्डर भेजना है। जैसे आप इसमें फॉर्म में देख सकते हो, इन्होंने लिखा हुआ है जैसे यह senior manager mail sector service, यह और यह एड्रेस आपको पे टू में लिखना है। दोस्तों, यह एड्रेस आपको पे टू में लिखना है। सबसे ऊपर वाले कॉलम पर आपको इस एड्रेस पर आपको यह एड्रेस लिखना है जहाँ पर आपको यह पोस्टल आर्डर भेजना है। उसके बाद नीचे एट द पोस्ट ऑफिस में आपको शहर का नाम लिखना है। जैसे आपको किसी भी शहर में भेजना है या जैसे आपको D I G group centre C R P Bhopal में भेजना है और उसका सेंटर कौन सा सेंटर पड़ता है वह एट द पोस्ट ऑफिस में आपको लिखना है। ऊपर आपको जहाँ पर यह पोस्टल आर्डर भेजना है वह लिखना है। नीचे आपको शहर का नाम लिखना है, जौन से शहर में आपको यह फॉर्म भेजना है। उसके बाद इस वाले कॉलम पर आपको अपना पूरा एड्रेस लिखना है। यहाँ पर आपको अपना पूरा एड्रेस लिख देना है। आपका नाम, फादर नेम, डिस्ट्रिक्ट, तहसील और पिन कोड के साथ आपको अपना पूरा एड्रेस यहाँ पर लिख देना है। और उसके बाद आपको एक स्लिप दी जाती है। यह स्लिप आपको अपने पास रखनी होती है। इस पर भी आपको अपना एड्रेस लिखना होता है। यह स्लिप फाड़ कर आपको अपने पास रखनी होती है। आपको इतना, केवल इतना ही आपको फार्म के साथ लगाना होता है। और इसके नीचे जो नंबर लिखे होते हैं इसमें आप देख सकते हो, यह नंबर आपको फार्म में दिए हुए कॉलम में लिखना होता है। तिरपन एच चौवालीस इकतालीस, यह नंबर आपको फार्म में दिए हुए कॉलम में लिखना होता है। और यह स्लिप यहाँ तक आपको फाड़ के अपने पास रखनी है। केवल यहीं तक ही आपको फार्म के साथ लगाना होता है। जो नीचे नंबर दिए होते हैं यह फार्म के कॉलम में लिखना होता है। दोस्तों, यह रहता है पोस्टल आर्डर का पूरा प्रोसेस। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों पोस्ट कार्ड की। यह पोस्ट कार्ड होता है। दोस्तों, पोस्ट कार्ड का प्रयोग भी सेल्फ एड्रेस की तरह ही किया जाता है। जैसे SELF ENVELOP का फार्म में प्रयोग किया जाता है, वैसे ही पोस्ट कार्ड का प्रयोग भी ऑफलाइन फार्म भरने के लिए किया जाता है। पोस्ट कार्ड आप किसी भी पोस्ट ऑफिस से ले सकते हो। पोस्ट कार्ड एक, दो या पाँच रुपये कितने का भी आप पोस्ट कार्ड ले सकते हो। पोस्ट कार्ड में सबसे ऊपर आपको यहाँ पर फ्रॉम में अपना एड्रेस लिखना होता है और यहाँ पर टू में आपको जहाँ पर यह फार्म भेजना है वह एड्रेस लिखना होता है। यहाँ पर आपको टू लिखना होता है, जहाँ पर यह फार्म भेजना है वह एड्रेस इस पर लिखना होता है। नीचे आपको पिन कोड लिखना होता है। दोस्तों, यह पोस्ट कार्ड होता है। कई बार इसका प्रयोग ऑफलाइन फार्म में किया जाता है। आजकल इसका पोस्ट कार्ड का प्रयोग नहीं किया जाता, पहले इसका प्रयोग किया जाता था। पोस्ट कार्ड आप कितने भी रुपये का ले सकते हो। यह पोस्ट कार्ड एक रुपये का, इसमें आप देख सकते हो यह पोस्ट कार्ड एक रुपये का है। यहाँ पर आपको अपना फॉर्म में अपना एड्रेस और टू में जहाँ पर आपको यह फॉर्म भेजना है वह एड्रेस लिखना है। दोस्तों यह पोस्ट कार्ड होता है। यदि आपको ऑफलाइन फार्म भरने से या किसी भी स्पीड पोस्ट या रजिस्टर पोस्ट किसी भी तरीके से कैसे कराते हैं, किसी भी डिटेल के बारे में आपको पूछना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो शेयर ज़रूर करें। जय हिंद।